नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand कैबिनेट की बैठक में चौवालीस प्रस्तावों को मिली मंजूरी। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट की बैठक में एक दर्जन नियुक्ति नियमावली में संशोधन को मंजूरी दी गई। पूर्व में मंत्रिमंडल द्वारा राज्य में नियोजन के लिए Jharkhand के शिक्षण संस्थानों से ही दसवीं व बारहवीं पास करने की अनिवार्यता और स्थानीय रीति रिवाज व परंपरा का ज्ञान होने की अनिवार्यता को समाप्त करने के निर्णय के अनुरूप नियमावली में संशोधन की अनुमति प्रदान की गई। कैबिनेट में कुल चौवालीस प्रस्तावों पर विचार के बाद स्वीकृति प्रदान की गई। कैबिनेट ने राज्य भर में बनने वाली बहुमंजिली इमारतों में कॉमन टेलीकॉम इंफ्रास्ट्रक्चर का निर्माण अनिवार्य करने का फैसला किया। इसके लिए Jharkhand बिल्डिंग बाईलाइज 2016 में आवश्यक संशोधन को मंजूरी दी है। अब राज्य में बनने वाली बहुमंजिली इमारतों में विद्युत सेवाओं, जलापूर्ति, अग्नि सुरक्षा जैसी अनिवार्य आवश्यकताओं की तर्ज पर डिजिटल कनेक्टिविटी इंफ्रास्ट्रक्चर का निर्माण भी जरूरी होगा। इससे रियल एस्टेट प्रोजेक्ट या अपार्टमेंट में किसी एक सेवा प्रदाता का एकाधिकार नहीं होगा। मौसम विभाग ने Ranchi समेत कई जिलों में 30 और 31 मार्च को मौसम में बदलाव के संकेत दिए हैं। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग Ranchi केंद्र ने इन दोनों दिनों के लिए येलो अलर्ट जारी किया है। इसके अनुसार राज्य के मध्य भाग Ranchi, बोकारो, गुमला, हजारीबाग, खूंटी और रामगढ़ में 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवा चलेंगी। वहीं वज्रपात भी हो सकता है। वहीं दक्षिणी भाग पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम, सिमडेगा और सरायकेला खरसावां जिले में भी ऐसा ही मौसम रहने का पूर्वानुमान है। जबकि 31 मार्च को राज्य के कुछ इलाकों में मौसम में बदलाव होगा। मौसम में यह बदलाव उत्तर प्रदेश, केंद्रीय छत्तीसगढ़ की ओर से बढ़ रही दक्षिण पूर्वी हवाओं के कारण हो रहा है। रामनवमी को लेकर अतिरिक्त तैनाती केंद्रीय बलों के हवाले संवेदनशील क्षेत्र। Jharkhand में रामनवमी के दौरान सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। संवेदनशील क्षेत्रों में केंद्रीय बलों की तैनाती की गई है। Ranchi व गिरिडीह में सीआरपीएफ की रैपिड एक्शन फोर्स और जमशेदपुर, गिरिडीह, पलामू, लोहरदगा व dumka जिले में एक एक कंपनी सीआरपीएफ की तैनाती हुई है। पलामू में सीआरपीएफ महिला बटालियन की एक कंपनी तैनात है। इसके अलावा Jharkhand पुलिस की रैपिड एक्शन पुलिस की दो कंपनी Ranchi में लगा दी गई है। वहीं जमशेदपुर, हजारीबाग, चतरा व कोडरमा में रैप की एक एक कंपनी तैनात की गई। रामनवमी के दौरान 25 डीएसपी, 28 इंस्पेक्टर, 320 दरोगा, 160 सशस्त्र बल, तिरासी सौ लाठी बल, 5000 गृह रक्षक व एक कंपनी आतंकवाद निरोधक दस्ते को लगाया गया है।
Jharkhand के होनहार 130 बच्चों को सम्मान। Jharkhand सरकार ने जैक, सीबीएसई और आईसीएसई बोर्ड और बारहवीं में टॉप करने वाले छात्रों को सीएम ने प्रोजेक्ट भवन में सम्मानित किया। साथ ही राज्य सरकार द्वारा आयोजित ओलंपियाड प्रतियोगिता में भी प्रथम, दूसरा व तीसरा स्थान प्राप्त करने वाले छात्रों को भी सम्मानित किया गया। बता दें, प्रोजेक्ट भवन में कुल 130 बच्चों को सम्मान किया गया। सम्मानित हुए बच्चों ने राज्य में पहला, दूसरा, तीसरा स्थान प्राप्त किया था। सम्मान पाकर छात्रों के चेहरे खिल उठे। वहीं मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के हाथों सम्मान पाते ही टॉपर के चेहरे खिल उठे हैं। इस दौरान राज्य में प्रथम स्थान प्राप्त करने वालों को तीन लाख मोबाइल फ़ोन और लैपटॉप दिया गया। इसके अलावा दूसरे स्थान पाने वालों को दो लाख रुपए मोबाइल फ़ोन और लैपटॉप तथा तीसरा स्थान पाने वालों को एक लाख रुपए मोबाइल फ़ोन और लैपटॉप दिया गया। आईएएस राजीव अरुण एक्का से 10 घंटे हुई पूछताछ। निलंबित आईएएस पूजा सिंघल और साहेबगंज के डीसी रामनिवास यादव के बाद Jharkhand की ब्यूरोक्रेसी में सबसे रसूखदार रहे सीनियर आईएएस राजीव अरुण एक्का से 27 मार्च को ईडी के अफसरों ने 10 घंटे 20 मिनट तक पूछताछ की। राजीव अरुण एक्का तय समय पर ठीक 11 बजे ईडी के जोनल ऑफिस में पहुँच चुके थे। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक ईडी के अफसरों ने पावर ब्रोकर विशाल चौधरी से उनके संबंधों को लेकर पूछताछ की। उन्हें विशाल चौधरी के घर से बरामद डिजिटल एविडेंस भी दिखाया गया। यही नहीं, ईडी के अफसरों ने उस वीडियो के बारे में भी पूछताछ की जिसे पिछले दिनों भाजपा नेता बाबूलाल मरांडी ने जारी करते हुए दावा किया था कि राजीव अरुण एक्का गृह विभाग से जुड़े फाइलों को विशाल चौधरी के दफ्तर में बैठकर निपटाते रहे थे। ईडी की टीम ने उनसे पूछा है कि यह वीडियो कब का है और वह किस तरह के कागजात पर साइन कर रहे थे। अर्हता वाले स्कूल आरटीई मान्यता के लिए करे आवेदन। जिले में बिना मान्यता प्राप्त संचालित स्कूलों को आरटीई राइट टू एजुकेशन के तहत मान्यता के लिए ऑनलाइन आवेदन करना होगा। प्राथमिक शिक्षा निदेशालय ने मामले में दिशा निर्देश जारी किया है। कहा गया है कि जिले में संचालित गैर मान्यता प्राप्त निजी स्कूलों में प्रारंभिक कक्षाओं के संचालन के लिए आरटीई अधिनियम 2009 के प्रावधानों के तहत मान्यता प्राप्त करना अनिवार्य है। विभागीय पत्रांक छः सौ उनतीस दिनांक 25 अप्रैल 2019 द्वारा निर्धारित अर्हता को पूर्ण करने वाले निजी स्कूलों को R T E dot Jharkhand dot G O V dot in portal पर ऑनलाइन आवेदन करना है। बताते चले कि वर्तमान में धनबाद में बिना आरटीई मान्यता के 350 से अधिक स्कूल संचालित हैं। वहीं गैर मान्यता प्राप्त प्राइवेट स्कूलों को यू डैश कोड प्राप्त है। लोहरदगा के सेरेंगदाग में नक्सलियों ने दो ट्रैक्टर को फूका। लोहरदगा जिले के नक्सल प्रभावित सेरेंगदाग थाना क्षेत्र अंतर्गत पुंदाग नदी में चल रहे पुल निर्माण कार्य में लगे दो ट्रैक्टर को नक्सलियों ने आग के हवाले कर दिया। बताया जाता है कि रविवार रात्रि लगभग 12 बजे पुंदाग नदी में बन रहे चार स्पेन पुल निर्माण पर कार्य कर रहे दो ट्रैक्टर को आग के हवाले कर दिया।
निर्माण कार्य स्थल पर ट्रैक्टर के माध्यम से गड्ढे का पानी सुखाने का कार्य चल रहा था, जिसको नक्सलियों ने आग के हवाले कर दिया। ग्रामीणों ने बताया है कि घटना स्थल पर संवेदक ने किसी तरह का बोर्ड नहीं लगाया है। बीजेपी 11 अप्रैल को हेमंत सरकार के खिलाफ उलगुलान करेगी। Ranchi के नगरी में सोमवार को भाजपा की दक्षिणी छोटा नागपुर प्रमंडल स्तरीय बैठक हुई, जिसमें भाजपा के कई वरिष्ठ नेता मौजूद थे। इस दौरान पार्टी के आगामी कार्यक्रमों पर विस्तार से चर्चा की गई। साथ ही हेमंत सरकार की नीतियों के विरोध में 11 अप्रैल को रैली निकालने का निर्णय लिया गया। बता दें, हेमंत सरकार के खिलाफ 11 अप्रैल को भारतीय जनता पार्टी ने राजधानी Ranchi में बड़ी रैली निकालने का निर्णय लिया है। इसे सफल बनाने को लेकर भाजपा ने 24 से 27 मार्च तक प्रमंडल स्तरीय बैठक की है, जिसके तहत सोमवार को Ranchi के नगरी स्थित स्वर्ण रेखा बैंक्वेट हॉल में दक्षिणी छोटा नागपुर प्रमंडल की संगठनिक बैठक हुई, जिसमें Ranchi महानगर, Ranchi ग्रामीण, खूंटी, सिमडेगा, लोहरदगा के प्रदेश पदाधिकारी, प्रदेश कार्य समिति सदस्य, सांसद, विधायक, पूर्व सांसद, पूर्व विधायक, जिला पदाधिकारी, जिला प्रभारी, पार्टी के सभी सातों मोर्चा के राष्ट्रीय और प्रदेश पदाधिकारी उपस्थित थे। देवघर Ranchi विमान सेवा शुरू। Ranchi से देवघर के लिए विमान सेवा सोमवार से शुरू हुई। विमान दोपहर दो बजकर चालीस मिनट Ranchi के बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पर लैंड हुआ। एयरपोर्ट निदेशक के एल अग्रवाल ने विमान से आए छत्तीस यात्रियों को फूल देकर उनका स्वागत किया। इसके बाद यात्रियों ने इंडिगो के अधिकारियों व कर्मियों के साथ केक काटा। विमान दोपहर तीन बजकर पाँच मिनट Ranchi से देवघर के लिए तीस यात्रियों को लेकर उड़ा। लातेहार में 28 मार्च तक नक्सली रिमांड पर। Jharkhand में लातेहार के चंदवा थाना क्षेत्र में लुकैया मोड़ पर 22 नवंबर 2019 की रात पुलिस गश्ती दल पर हमला कर एक एएसआई व गृह रक्षा वाहिनी के तीन जवानों की हत्या करने और हथियार लूटकर भागने के मामले में राष्ट्रीय जांच एजेंसी ने दो नक्सलियों को रिमांड पर लिया है। इसमें बिहार और औरंगाबाद जिले के कदिबरा थाना क्षेत्र के भूपनगर का रहने वाला अमन गांझू उर्फ अमन भोक्ता उर्फ अनिल गांझू उर्फ अमर गांझू व Jharkhand के लोहरदगा जिले के पेशरार थाना क्षेत्र के पुतरार निवासी जतरू खेरवार उर्फ जतरू शामिल है। Jharkhand में मनरेगा मजदूरी दर में अठारह रुपए की बढ़ोतरी। Jharkhand में मनरेगा श्रमिकों के लिए खुशखबरी सामने आई है। यहाँ मजदूरों के लिए मजदूरी दर में अठारह रुपए की बढ़ोतरी कर दी गई है। एक अप्रैल से प्रतिदिन दो सौ अट्ठाईस रुपये मजदूरी मिलेगी। केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा मनरेगा के अंतर्गत वित्तीय वर्ष 2023-24 के लिए राज्यवार प्रतिदिन मजदूरी की दर का राजपत्र में प्रकाशन कर दिया गया है। मनरेगा के तहत काम करने वालों अकुशल हस्त कर्मकारों को Jharkhand के लिए दो सौ अट्ठाईस रुपये प्रतिदिन की मजदूरी तय कर दी गई है। नई दर एक अप्रैल से प्रभावी होगी। बता दें, केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा चालू वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए दो सौ दस रुपये मजदूरी दर निर्धारित की गई थी।
Jharkhand कांग्रेस चलाएगी लोकतंत्र बचाओ जन जागरण अभियान। Jharkhand कांग्रेस प्रभारी अविनाश पांडे ने कहा है कि पार्टी 3 अप्रैल से 10 अप्रैल तक राज्य में लोकतंत्र बचाओ जन जागरण अभियान चलाएगी। पार्टी के सदस्य सभी प्रखंड एवं ग्रामीण क्षेत्रों में लोगों को जागृत करने का काम करेंगे। लोगों को बताया जाएगा कि देश अभी गलत हाथ में है। साथ ही पार्टी पब्लिक से कांग्रेस को समर्थन देने की भी अपील करेगी। प्रदेश प्रभारी ने बताया है कि यह अभियान षड्यंत्र के तहत राहुल गांधी की सदस्यता खत्म के विरोध में किया जा रहा है। Jharkhand प्रदेश के प्रभारी अविनाश पांडे ने Jharkhand के जिला अध्यक्षों और प्रमुख नेताओं के साथ बैठक कर लोकतंत्र बचाओ जन जागरण अभियान की रणनीति बनाई है। जमशेदपुर में दो जगहों पर फायरिंग। पूर्वी सिंहभूम जिला मुख्यालय जमशेदपुर शहर में दो जगह अपराधियों ने फायरिंग से दहशत फैला दिया है। कोर्ट परिसर के बाहर सिद्धगोड़ा के मनप्रीत सिंह ढिल्लो हत्याकांड के नामजद आरोपियों में से एक नवीन कुमार सिंह पर अज्ञात अपराधियों ने गोली चलाई। हालांकि नवीन कुमार बाल बाल बचे हैं। वहीं दूसरा मामला गोलमुरी थाना अंतर्गत टीनपल्ट चौक के पास की है। यहां भी अपराधियों ने 10 से 12 राउंड फायरिंग किया। इधर दोनों मामले को लेकर पुलिस जांच पड़ताल तेज कर दी है। कोडरमा में सोनी हत्याकांड का पुलिस ने किया खुलासा। कोडरमा जिला अंतर्गत डोमचांच थाना क्षेत्र के ढाब रोड निवासी सुनील कुमार की 24 वर्षीय पुत्री निजी स्कूल में शिक्षिका सोनी कुमारी उर्फ सोनाली का शव पुलिस ने रविवार की देर रात पत्थर खदान से बरामद कर लिया। इस बीच सोमवार को पुलिस ने पूरे हत्याकांड का खुलासा करते हुए दो अपराधियों को गिरफ्तार किया है। सोनाली की हत्या एक तरफा प्यार में शादी से इनकार करने पर दिव्यांग दीपक ने डेढ़ लाख रुपए की सुपारी देकर साथियों के साथ मिलकर की है। इसके बाद शव को बोरे में भरकर अम्बदाह खदान में फेंक दिया। हत्याकांड का खुलासा करते हुए पूरे मामले की जानकारी सोमवार को एसडीपीओ प्रवीण पुष्कर ने दी है। पलामू के किसान बो रहे सेहतमंद ब्लू गेहूं, उपज ज्यादा। पलामू जिला के हुसैनाबाद प्रखंड अंतर्गत डुमरी हत्था गांव के किसान खेती में नित्य नए नए प्रयोग कर अच्छी आमदनी कर रहे हैं। बता दें, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किसानों की दोगुनी आमदनी की जो बात कही है वह इन किसानों ने साबित कर दी है। इस साल किसान प्रिय रंजन सिंह ने पंजाब से ब्लू गेहूं का बीज लाकर उसे दो बीघा खेत में बोया है। ब्लू गेहूं की फसल एक माह के अंदर कटेगी। किसान प्रिय रंजन ने बताया है कि ब्लू गेहूं सेहत का खजाना है। इसमें प्रचुर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट, मिनरल्स आदि होते हैं जो सेहत के लिए काफ़ी लाभकारी है।
आजसू ने सरकार के खिलाफ जन पंचायत और आक्रोश मार्च की बनाई रणनीति। जमशेदपुर में आजसू पार्टी की केंद्रीय समिति की बैठक हुई। इस बैठक में पार्टी सुप्रीमो सुदेश कुमार महतो ने हेमंत सरकार पर जमकर निशाना साधा। कहा है कि झूठ की पोथी पेश कर जनादेश हासिल करने वाली हेमंत सरकार में लूट किस कदर हावी है, इसका पर्दाफाश जनता के बीच में जाकर करेंगे। सरकार की नीति, निर्णय और मंशा का कच्चा चिट्ठा भी खोलेंगे। आजसू पार्टी ने कार्यक्रमों की व्यापक रूपरेखा तय की है। इसी सिलसिले में राज्य के सभी विधानसभा क्षेत्र में जन पंचायत लगाई जाएगी। कैबिनेट की बैठक में Ranchi में ट्रांसपोर्ट नगर की मंजूरी। Jharkhand की हेमंत सोरेन सरकार ने सोमवार को कैबिनेट की बैठक में चौवालीस फैसलों को मंजूरी दी है। इसमें Ranchi में ट्रांसपोर्ट नगर के निर्माण के अलावा सिमडेगा खूंटी के सभी प्रखंड मुख्यालयों में इंटरनेट की सुविधा उपलब्ध कराने के लिए आधारभूत संरचना का विकास शामिल किया है। इतना ही नहीं, Jharkhand राज्य के शहरी स्थानीय निकाय के कर्मियों को दिए जा रहे सातवें वेतन पुनरीक्षण के फलस्वरूप देय वेतन में सरकार का वित्तीय भार निर्धारण की स्वीकृति भी दे दी गई है। बता दें, Jharkhand मंत्रालय में 27 मार्च 2023 को आयोजित मंत्रिपरिषद की बैठक में लिए गए महत्वपूर्ण फैसले चौवालीस हैं। Ranchi में कैदी वाहन में गैंगवार। कुख्यात अपराधी लव कुश शर्मा और राज वर्मा दोनों को ही Ranchi जेल से एक मामले में पेशी के लिए अदालत लाया गया था। अदालत में पेशी के बाद अन्य कैदियों के साथ कैदी वाहन में ही राज वर्मा और लव कुश शर्मा को पुलिस सुरक्षा में वापस जेल भेजा जा रहा था। इसे भी लव कुश शर्मा और राज वर्मा में एक पुरानी बातें को लेकर कहासुनी हुई और देखते ही देखते दोनों एक दूसरे से भिड़ गए। भवन के बाहर मौजूद पुलिसकर्मियों ने दोनों को चेतावनी दी कि वह लोग लड़ाई बंद कर बैठ जाएं, लेकिन वह नहीं माने, जिसके बाद कैदी वाहन के चालक ने सूझबूझ दिखाते हुए वाहन को सीधे बरियातू थाने में घुसा दिया। एनटीपीसी की मुआवजा राशि में घोटाला मामला। एनटीपीसी की मुआवजा राशि में घोटाला मामले में सोमवार को हाई कोर्ट में सुनवाई हुई, जिसमें अदालत ने सीबीआई को पार्टी बनाने को कहा है। एक हफ्ते बाद अगली सुनवाई होगी। बता दें, हजारीबाग में एनटीपीसी के लिए जमीन अधिग्रहण के दौरान तीन हजार करोड़ के मुआवजा घोटाला मामले में दायर जनहित याचिका पर हाई कोर्ट में सुनवाई हुई। Jharkhand हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश संजय कुमार मिश्रा और जस्टिस आनंद सेन की अदालत ने सुनवाई के बाद सीबीआई को नोटिस जारी कर पार्टी बनाने का निर्देश दिया। याचिकाकर्ता मंटू सोनी ने घोटाले की जांच के लिए जनहित याचिका दायर की है। अब मामले की अगली सुनवाई एक सप्ताह बाद होगी। Jharkhand के प्राइवेट स्कूलों में खाली रह गई बीपीएल बच्चों की सीट। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग की रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2022-23 में राज्य के मान्यता प्राप्त निजी स्कूलों में कुल छः हज़ार नौ सौ चौहत्तर सीटों पर बीपीएल बच्चों का नामांकन होना था।
विभाग ने शत प्रतिशत सीटों पर बच्चों का नामांकन सुनिश्चित कराने का निर्देश भी दिया था। इसके बावजूद निजी स्कूलों में केवल चार हज़ार तीन सौ छियासी बीपीएल बच्चों का ही नामांकन हुआ, जबकि दो हज़ार पाँच सौ अट्ठासी सीट रिक्त रह गई। बता दें, राज्य में वर्ष 2011-12 में शिक्षा का अधिकार अधिनियम लागू किया गया था। इसके तहत राज्य के मान्यता प्राप्त निजी स्कूलों एंट्री क्लास में 25 फीसदी सीटों पर बीपीएल बच्चों के नामांकन का प्रावधान है। सुदूर इलाकों में शुरू होगी बाइक एंबुलेंस सेवा। धनबाद जिले के सुदूर ग्रामीण इलाकों में रहने वाले लोगों को बेहतर स्वास्थ्य सुविधा प्रदान करने के लिए जल्द ही बाइक एंबुलेंस सेवा शुरू की जाएगी। इसका वैसे ग्रामीणों को लाभ मिलेगा जो सुदूर ग्रामीण इलाके व पहाड़ी की तलहटी के गांव में रहते हैं। इन गांव के टोलों में चार पहिया वाहन पहुंचना मुश्किल है। ऐसे में आकस्मिक स्थिति में जरूरत पड़ने पर मरीजों को सरकार द्वारा संचालित 102 एम्बुलेंस सेवा का लाभ नहीं मिल पाता। इस समस्या से निपटने के लिए स्वास्थ्य, चिकित्सा, शिक्षा व परिवार कल्याण विभाग ने धनबाद समेत अन्य जिले में बाइक एम्बुलेंस सेवा शुरू करने का प्रस्ताव तैयार किया है। Jharkhand के मात्र 126 थानों में लगे हैं सीसीटीवी कैमरे। देश के सभी पुलिस थानों में सीसीटीवी कैमरा अनिवार्य रूप से लगाने का आदेश सुप्रीम कोर्ट ने दिया है। इसके बावजूद Jharkhand के कई पुलिस थाने अब भी ऐसे हैं जहां कैमरे नहीं लगे हैं। रिपोर्ट के अनुसार Jharkhand के पाँच पुलिस थानों में से केवल 126 में ही सीसीटीवी कैमरे लगे हैं। हालांकि 334 थानों में सीसीटीवी कैमरा लगाने का काम जारी है। थानों में सीसीटीवी कैमरे लगाने की जिम्मेदारी Jharkhand agency for promotion of information technology JAP IT की है। राज्य में प्रतिभा की कोई कमी नहीं, cm Hemant. सीएम श्री सोरेन ने कहा है कि आज बच्चों को सम्मान के साथ ही प्रोत्साहन राशि, लैपटॉप और मोबाइल फोन भी दिया जा रहा है। इससे बच्चों को पढ़ने में आसानी होगी। फीस बहुत महंगी हो गई है, इसके बावजूद छात्रों को चिंता करने की जरूरत नहीं है। Jharkhand सरकार बच्चों को भविष्य को उज्जवल बनाने में पूरा सहयोग करेगी। मुख्यमंत्री ने कहा है कि पुरस्कार वितरण योजना का उद्देश्य राज्य में शिक्षा के क्षेत्र में बेहतर कर रहे बच्चों का उत्साहवर्धन करना है। शिक्षा विभाग ने इस कार्य को आज पूर्ण कर दिया है। उन्होंने कहा है कि वर्तमान समय में अच्छे स्कूल तथा शिक्षण संस्थानों में नामांकन के लिए पैसे की जरूरत तथा पढ़ाई के लिए लैपटॉप और मोबाइल आवश्यक है। इसके जरिए वे तकनीकी जरूरतें पूरी कर सकते हैं। राज्य सरकार मेधावी छात्र छात्राओं को आज पुरस्कार के रूप में ये सब जरूरत की चीज़ें प्रदान कर रही है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.